अस्सलामुअलैकुम, स्वागत है आपका Ashma's kitchen में। तो आज हमारे किचन में बनने वाले हैं मटन दम बिरयानी। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए आधा किलो हमने मटन लिया और मटन को अच्छी तरह धो लिया है। तो सबसे पहले हम मटन को मेरिनेट करके रखेंगे। तो मटन को हमने मेरिनेट करने के लिए प्रेशर कुकर में ही लिया है, क्योंकि हम प्रेशर कुकर में ही इसे गलाएंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें एक कप के करीब दही, एक टेबल स्पून डालेंगे अदरक का पेस्ट, एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट। पाउडर मसालों में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच नमक, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, दो मीडियम साइज के रफली चॉप किए हुए टमाटर डालेंगे। मटन में ये सारी चीजों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और आधा कप के करीब फ्राई प्याज ये डाल देंगे और दो चम्मच के करीब डालेंगे इसमें ऑयल। और थोड़े इसमें साबुत मसाले भी जाएंगे। साबुत मसालों में एक बड़ी इलायची, लौंग, स्टार फूल, साजीरा, दालचीनी और काली मिर्च ली है, ये डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम डेढ़ से दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से मेरिनेट हो जाए। तो ये देखिए मटन अच्छी तरह मेरिनेट हो गया है। अब इसे रखेंगे हम पकने के लिए। तो बस फ्लेम को हम यहाँ फुल पर रखेंगे, क्योंकि हमने इसे प्रेशर कुकर में रखा है। तो बस थोड़ी देर इसे भून कर और इसे रखेंगे हम गलने के लिए। तो आठ से दस मिनट मटन को भूनने के बाद में इसमें हम पानी डालेंगे। तो आधा गिलास के करीब पानी डालेंगे। पानी यहाँ पर बहुत ज्यादा नहीं डालेंगे। अब हम इसकी लिड लगा देंगे और फुल फ्लेम पर दो प्रेशर लेंगे। इसके बाद हम गैस को थोड़ा सा स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पर रखकर आठ से दस मिनट और पका लेंगे। तो अब हम इसकी लिड लगा देंगे। तो यहाँ पर अब हम चावल को तैयार कर लेंगे। चावल तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर खुला पानी ले लिया है। इसमें हम साबुत मसाले डालेंगे। साबुत मसालों में लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दालचीनी और स्टार फूल है। और एक टेबल स्पून के करीब इसमें ऑयल डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पुदीना डालेंगे। तीन से चार टेबल स्पून नमक। नमक इसमें थोड़ा सा ज्यादा जाएगा क्योंकि चावल पकने के बाद में ये पानी को हम हटा देंगे। पानी में जब अच्छी तरह उबाल आने लगे तब इसमें हम चावल डाल देंगे। और हमने यहाँ पर चावल को अच्छे से धो लिया है। अच्छे से करेंगे इसे मिक्स और चावल को हम सत्तर से अस्सी परसेंट पका लेंगे। तो बस ये चावल सत्तर से अस्सी परसेंट पक गए हैं। अब इसका पानी हटा देंगे। तो मटन भी अच्छे से गल गया है। अब हम गैस को चालू करेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। तो मटन में जो पानी है ये पानी को हम सारा सुखा देंगे। फ्लेम को फुल पर रखेंगे और फुल फ्लेम पर ही इसे अच्छे से भून लेंगे। तो मटन को हमने अच्छी तरह भून लिया है और इसमें भी थोड़ी सी ग्रेवी बाकी है। तो इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आठ दस साबुत हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ पुदीना और बस दो से तीन मिनट इसे और भून लेंगे। तो मटन को अच्छी तरह हमने भून लिया है और इसमें हमने थोड़ी सी ग्रेवी बाकी रखी है क्योंकि हमने इसे पूरा नहीं सुखाया। जब हम दम लगाएंगे चावलों में तो ये ग्रेवी चावल को पकाने में काम में आएगी। बिरयानी में दम लगाने के लिए एक बड़ा सा गंज ले लिया है। अब इसमें हम चावल डाल देंगे। तो इसमें हमने आधे चावल की तह लगा दी है और अब लगाएंगे हम ग्रेवी की तह। अब ये ग्रेवी डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, हरी मिर्च और ये बचे हुए चावल डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे ये केसर, एक से दो टेबल स्पून डालेंगे इसमें घी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, पुदीना, फ्राई प्याज। अब इसका लगा देंगे हम ढक्कन और इस पर रखेंगे कोई भी वजनदार सा बर्तन या कोई भी ऐसी चीजें रख दें आप पानी भरकर, ताकि जो बिरयानी में स्टीम बने वो बाहर ना निकले। अब हम गैस को चालू करेंगे और फुल फ्लेम पर पाँच मिनट पकने देंगे। इसके बाद हम गैस को मद्दा कर देंगे और मध्य फ्लेम पर रखकर बारह से पंद्रह मिनट इसमें दम लगने देंगे। चलिए, तो अच्छी तरह दम लगाने के बाद में बिरयानी बनकर तैयार है। एक बार करेंगे इसे मिक्स और कर लेंगे डिश आउट। तो लीजिए, मटन दम बिरयानी बनकर तैयार है। बहुत टेस्टी, बहुत मज़े की बिरयानी बनी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आई लाइक करें, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।